सोनाली बहुत ही मस्तीखोर होती है। वो हमेशा दूसरों को उल्लू बनाया करती है। एक दिन वो अपनी हिटलर सास से परेशान होकर उसे भी उल्लू बनाने का तय करती है। आ गई तू बाहर से डोल के, चल अब जा, जाकर जल्दी से मेरे लिए चाय बना कर ला, वरना मार मार कर तेरी खाल उधेड़ दूंगी मैं, बेअकल कहीं की। लेकिन माँ जी, मैं आज से कोई काम नहीं करूंगी, सारे काम आप ही करोगी और इसी में आपकी भलाई है। क्या ये बोलने की तेरी हिम्मत कैसे हुई? अरे नहीं माँ जी, आप शायद मुझे गलत समझ रही हो। ये देखिए, मैंने ये महाप्रसाद लाया है आपके लिए। हमारे मोहल्ले में एक बहुत ही बड़े सिद्ध पुरुष बाबा आए थे और उन्होंने कहा कि अगर एक सास अपनी बहू की दस दिनों तक निरंतर सेवा करेगी तो वह धनवान बन जाएगी और साथ ही उसके जीवन में सुख शांति भी बनी रहेगी। अपनी बहू से ये बात सुनकर रंजिता एकदम आश्चर्यचकित हो जाती है। क्या सच बहू? हाँ माँ जी, सौ प्रतिशत सच है, इसीलिए मैं कह रही हूँ ये प्रसाद खाइए और लग जाइए मेरी सेवा में, तभी जाकर आप धनवान बनोगी। हाँ बहू, ठीक है, मैं सब कुछ करूंगी, तू बस मुझे बता दे कि मुझे क्या-क्या करना है। हाँ माँ जी, खाना पीना, झाड़ू पोछा, साफ सफाई, कपड़े धोना, हर एक काम आप ही करोगी माँ जी। और हाँ, दोपहर के खाने के बाद में मेरे पैरों की थोड़ी मालिश भी कर देना। फिर शाम में मेरे लिए चाय के साथ साथ थाली पीठ भी बनाना, वो तो आप बड़ा ही अच्छा बनाती हो माँ जी। ठीक है बहू, जैसा तू कहे। रंजिता अब अपनी बहू की सेवा में लग जाती है और उसकी हर बात मानने लगती है। और जब अभय ये सब देखता है तभी, सोनाली, अरे तुम इतनी नालायक कैसे हो सकती हो? मेरी बूढ़ी माँ से काम करवाते हुए तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आती क्या? अरे उल्लू के पट्टे, ये मुझसे कोई काम नहीं करवा रही, बल्कि मैं ही अपने मन से उसकी सेवा कर रही हूँ। वो क्या है ना। फिर रंजिता अभय को सारी बातें बताती है। क्या? अरे माँ, आपका दिमाग सच में सटिया गया है। ये सब अंधविश्वास होता है, इन सब में विश्वास मत कीजिए माँ, और अभी के अभी जाकर आप आराम कीजिए। सोनाली, चलो तुम जाकर काम करो। लेकिन अभय। अभय, सोनाली बहू कोई काम नहीं करेगी, मैंने कह दिया सो कह दिया।
एक बार में समझ नहीं आता क्या तुम्हें? अपनी माँ के आगे अभय भी कुछ नहीं बोल पाता और इन सब के चलते सोनाली के तो मजे ही मजे होते हैं। <laughs> वाह, क्या उल्लू बनाया है मैंने अपनी सास को। काश मैं ये मेरी सारी लाइफ के लिए कर पाती। खैर, इसी में एंजॉय कर लेती हूँ। <laughs> फिर एक रोज सोनाली को अपनी सहेलियों के साथ क्लब जाना होता है। तभी उसे ड्रेस खरीदने के लिए और क्लब में जाने के लिए पैसे चाहिए होते हैं। अभय, वो दरअसल मायके में मेरी माँ की तबीयत बहुत खराब हो चुकी है और मेरे छोटे भाई संकल्प की सैलरी भी अभी तक नहीं आई है, इसीलिए मुझे तुमसे थोड़े पैसे चाहिए थे। अरे इतनी सी बात, ये लो। ये तो बहुत ही कम है अभय, और ज्यादा दो ना। आजकल दवाइयाँ भी कितनी महंगी हो गई है, तुम्हें तो पता ही है ना। ठीक है सोनाली, ये लो। Thank you so much Abhay. इस तरह सोनाली अपने पति को उल्लू बनाकर उन पैसों से एक छोटी ड्रेस खरीदती है और सहेलियों के संग क्लब में जाकर धूम मचाती है। फिर दो दिन बाद, सोनाली, अब तुम्हारी माँ की तबीयत कैसी है? मैं सोच रहा था कि हम दोनों कल उन्हें साथ में मिलने जाते हैं। कल मेरी ऑफिस की छुट्टी भी है ना, इसीलिए। हाँ, अरे नहीं अभय, हम वहां पर नहीं जा सकते। लेकिन क्यों सोनाली? अरे बाबा, माँ की तबीयत अभी तक ठीक नहीं हुई है, वो बस बिस्तर पर ही आराम करती रहती है और डॉक्टर ने कहा है कि वो ज्यादा लोगों से नहीं मिल सकती, इसलिए जब माँ पूरी तरह से ठीक हो जाएगी तभी हम उनके पास जाएंगे। ठीक है सोनाली, कोई बात नहीं, लेकिन अगर तुम्हें कुछ हेल्प लगे तो मुझे जरूर बताना। हाँ भाई, थैंक यू. अब सोनाली ऐसे ही हर किसी को उल्लू बना बनाकर या तो अपना फायदा कराती है या फिर अपना मनोरंजन। एक दिन जब वो पार्लर जाती है तभी अचानक से वो वहां पर बवाल कर देती है। अरे नहीं, मेरी पर्स खाली कैसे हो गई? यहाँ पर आते समय तो मैंने अपनी पर्स में कितना सारा सामान रखा था, और तो और मेरे पर्स में पूरे पंद्रह हजार रुपए थे। लीजा, तुम इस पार्लर की ओनर हो ना, तो तुम ही बताओ मेरी पर्स में से सारा सामान कैसे चोरी हो गया? मैंने तो मेरी पर्स यहीं पर रखी थी। मैडम, आप चिंता मत कीजिए, मैं अभी चेकिंग करवाती हूँ। रोजी, जाकर चेकिंग करो सबकी। सबकी चेकिंग होती है, लेकिन किसी के पास उसका सामान नहीं मिलता। अरे ऐसे कैसे किसी के पास कुछ भी नहीं मिला? मैं कुछ नहीं जानती। तुम्हारे पार्लर में आने के बाद ही मेरा सारा सामान चोरी हुआ है। ये सीसीटीवी कैमरा चेक करो, तभी सब कुछ पता चलेगा। सॉरी मैडम, वो एक्चुअली हमारे सीसीटीवी कैमरास बंद है। क्या? अरे ऐसा कैसा सड़ा हुआ पार्लर है तुम्हारा? अब तुम्हारे पार्लर में मेरा इतना नुकसान हुआ है तो उसकी भरपाई भी तुम्हें ही करनी होगी। मुझे पंद्रह हजार में जितनी फैसिलिटीज मिलेगी वो सब चाहिए। मैनिक्योर, पेडिक्योर, नेल्स, आईब्रोज, फिर चाहे उसमें जो भी हो। अब तो मैं मेरे पंद्रह हजार ऐसे ही वसूलूंगी, वरना ना चाहते हुए भी मुझे पुलिस को बुलाना होगा, जिसके बाद तुम्हारा पार्लर खतरे में पड़ सकता है। लेकिन सोनाली मैडम। ठीक है, फिर तो मैं पुलिस के पास तुम्हारी ही कंप्लेंट दर्ज कराऊंगी, फिर वहीं पर जाकर तुम लेकिन वेकिन करते बैठना। अरे नहीं मैडम, ऐसा मत कीजिए, मैंने आपको मना थोड़ी ना किया है, मैं आपकी सारी भरपाई कर दूंगी। <laughs> ये हुई ना बात। मुझे पहले से ही पता था कि इस पार्लर के सीसीटीवी कैमरास बंद है और मैं घर से ही खाली पर्स लेकर आई थी ताकि पंद्रह हजार में मुफ्त के ट्रीटमेंट ले सकूं। <laughs> और इस तरह एक बार फिर सोनाली उल्लू बनाकर ये बाजी भी जीत जाती है। फिर कुछ दिनों बाद में वो मोहल्ले वालों को निशाने पे धरने का प्लान बनाती है। अरे तुम्हें पता है क्या, मैंने कल रात को हमारे मोहल्ले में एक चुड़ैल को देखा और उसने मुझे कहा कि अगर आज से किसी ने रात में अपने घर के बाहर कीमती सामान और कुछ पैसे नहीं रखे तो मैं उस इंसान को और उस इंसान से जुड़े लोगों को नहीं छोड़ूंगी। उसकी बात सुनकर तो मैं बहुत ही डर गई यार। क्या? ये तो क्या कह रही है सोनाली? अरे बाप रे, ये तो बहुत ही बड़ी टेंशन वाली बात है। हमारे मोहल्ले में एक चुड़ैल का साया है। हमें तो अभी बचकर ही रहना होगा और साथ ही रोजाना रात में घर के बाहर कुछ ना कुछ कीमती सामान रखना होगा। हाँ, तूने बिल्कुल सही कहा, और जिसने भी ऐसा नहीं किया उसकी तो शामत ही आएगी, ऐसा वो भयानक चुड़ैल कह रही थी। देखो, ये बात तुम लोगों को बताते समय भी मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं। हाँ सोनाली, ये सब सच होता है, मुझे भी इसके बारे में थोड़ा बहुत पता है। अरे कुछ सच वच नहीं होता है, ये सब दकियानुसी बातें हैं। अरे नहीं ऐश्वर्या, मेरा यकीन मानो, कल रात मेरा उस चुड़ैल से सामना हुआ है और उसी ने मुझे ये सब कहा है। अरे तुम पी के आई हो क्या सोनाली? ये चुड़ैल वगैरह कुछ नहीं होता। गाइस चिल करो और बत्ती बुझाकर सो जाओ। ऐश्वर्या सोनाली की बात को मानती ही नहीं और वो वहां से चली जाती है। फिर रात में सारे मोहल्ले वाले अपने अपने घर के बाहर कुछ ना कुछ कीमती सामान और थोड़े बहुत पैसे रख देते हैं और फिर देर रात में सोनाली चुपके से बाहर आकर वो सब अपने पास रख लेती है। मैंने सबको कितनी आसानी से बेवकूफ बनाया। ये चुड़ैल तो असल में है, लेकिन वो चुड़ैल तो मैं ही हूँ। सबको उल्लू बनाकर बहुत ही ज्यादा मजा आया। <laughs> लेकिन ये ऐश्वर्या की बच्ची, इसने मेरे लिए कुछ भी नहीं रखा। तू तो अब देखती ही रहे ऐश्वर्या कि कैसे मैं तुझे और तेरे परिवार को सबक सिखाती हूँ। फिर अगले सुबह सोनाली चुपके से ऐश्वर्या के किचन की खिड़की के पास जाकर उसके घर के खाने में पेट खराब होने की दवाई मिलाती है, जिसके बाद ऐश्वर्या और उसका पूरा परिवार बुरी तरह से बीमार पड़ जाता है। अरे यार, वो सोनाली सही कह रही थी, मैंने चुड़ैल के लिए कुछ भी नहीं रखा, इसीलिए मेरे साथ ये सब हुआ है। देखा ना ऐश्वर्या, हमने तुझे पहले ही बोला था, लेकिन तूने किसी की भी बात नहीं मानी। और नहीं तो क्या, ये सब उसी की सजा है। ये सिलसिला कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता रहता है, लेकिन एक रात मोहल्ले में रहने वाली रेशमा को नींद ही नहीं आती और वो अपनी खिड़की से देखती है कि बाहर रखा हुआ सारा सामान सोनाली लेकर जा रही है और उसे देखकर वो पूरी बात समझ जाती है कि सोनाली ने सबको उल्लू बनाया है। फिर अगले दिन ये बात जाकर वह सबको बताती है। क्या ये तो क्या कह रही है? अरे हाँ दोस्तों, मैं बिल्कुल सही कह रही हूँ। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, सोनाली ने हमें उल्लू बनाया है। वो चुड़ैल कोई और नहीं है, बल्कि सोनाली ही है। सत्यानाश हो उस सोनाली का। अब देखना कैसे हम लोग उसे उसी के अंदाज में सबक सिखाते हैं। हम भी उसे अब उल्लू बनाएंगे, लेकिन कैसे? फिर वो तीनों मिलकर प्लान बनाती है और अगले दिन वो एकदम अमीरों की तरह बन ठन के सोनाली के घर पर चली जाती है और उन्हें देखकर सोनाली की आंखें फटी की फटी रह जाती है। अरे ये क्या, तुम तीनों अचानक से इतने कैसे बदल गए? तुम तीनों के कपड़े कितने महंगे हैं और तुम्हारे जूते भी। तुम तीनों का स्टाइल तो काफी चेंज हो गया है। अब क्या करे सोनाली, अमीर होने के बाद तो बदलना ही पड़ता है ना। अब हमारा लेवल एकदम हाई हो गया है, एकदम हमारी ये तीन लाख की हिल्स की तरह। यस डार्लिंग, लेकिन इतने सारे पैसे तुम तीनों के पास कैसे आ गए? हमने एक जगह पर पैसे लगाए थे, वो काफी अच्छी स्कीम थी, जहाँ पैसे लगाने पर आपको दुगना, तिगुना या चौगुना मुनाफा हो सकता है। वो आपकी किस्मत पर डिपेंड करता है। हमें तो चार गुना ज्यादा मुनाफा हुआ है। क्या तू सच कह रही है? मुझे भी इस स्कीम में इन्वेस्ट करना है और तुम तीनों की तरह मुझे भी बहुत अमीर बनना है। जल्दी बताओ ना, आखिर कौन सी स्कीम है वो? फिर वो तीनों सोनाली को एक आदमी से मिलाती है और सोनाली उस आदमी को पूरे दो लाख रुपए देती है, जिसके बाद वो आदमी अचानक से गायब हो जाता है। और जब सोनाली को ये पता चलता है तब वो रोने लगती है। अरे यार, तुम तीनों ने कहा था कि मैं भी अमीर बन जाऊंगी, लेकिन वो आदमी तो पैसे लेकर भाग गया। अब क्या पता सोनाली, हमारे साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। हाँ सोनाली, हमें तो चार गुना ज्यादा मुनाफा हुआ है। लगता है तूने किसी गलत आदमी को पैसे दिए थे। नहीं दोस्तों, मुझे पता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ है। सबको उल्लू बनाते बनाते आज मैं खुद ही उल्लू बन गई हूँ। अब मैं आइंदा से किसी को भी उल्लू नहीं बनाऊंगी। माँ जी, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपको उल्लू बनाया था। मुझे कोई भी बाबा नहीं मिले थे, वो सब मैंने अपने मन से बोला था ताकि आप मेरी सेवा कर सको। क्या? हाँ माँ जी, और अब है, मैंने वो पैसे माँ के लिए नहीं बल्कि अपने लिए मांगे थे ताकि मैं क्लब जाकर मजे कर सकूं। और मैंने मोहल्ले वालों से भी झूठ बोला था, मोहल्ले में कोई चुड़ैल नहीं है, मैं ही सबका सामान लेती थी रात में। और ऐश्वर्या के घर के खाने में पेट खराब होने की दवाई भी मैंने ही मिलाई थी। मैंने सबके साथ बहुत गलत किया है, इसीलिए आज मेरे साथ भगवान जी ने भी वैसा ही किया है। मैं सच में बहुत शर्मिंदा हूँ, लेकिन अब अब मुझे मेरी गलतियों का एहसास हो चुका है। सोनाली बहुत रोती है। तभी वो तीनों उसे सारा सच बताती है कि इस बार उन्होंने उसे उल्लू बनाया है। क्या तुम तीनों ने मुझे उल्लू बनाया?
हाँ सोनाली, हमें तुम्हें बस अपनी गलती का एहसास दिलाना था, इसीलिए हमने ये सब किया। और वो बैग्स, जूते और कपड़े, वो सब एकदम चीप क्वालिटी के थे, जो कि हमने अमीर दिखने के लिए पहने थे। तुमने हमारे साथ बहुत गलत किया है सोनाली। अगर हम चाहते तो तुम्हें फौरन पुलिस के पास भेज देते, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। अरे कल मुही, तूने मेरे और अभय के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं किया है, लेकिन फिर भी हम दोनों तुझे माफ कर रहे हैं, क्योंकि तुझे अपनी गलती का एहसास हो चुका है। पर अगर आइंदा से तुमने किसी को उल्लू बनाया तो मुझसे बुरा और कोई नहीं होगा। नहीं अभय, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूंगी, मुझे माफ कर दो। उस दिन के बाद से सोनाली अपने कान पकड़ लेती है और वो किसी को भी उल्लू नहीं बनाती। जीविका अपने पति संभव, देवर रोहन, सास बीना और ससुर प्रमोद के साथ रहती है। उसकी अपने देवर के साथ काफी अच्छे से जमती है, लेकिन घर वाले रोहन के साथ कुछ दिनों से ठीक से पेश नहीं आते। माँ पापा, मुझे थोड़े पैसों की जरूरत थी, वो दुकान में नया माल लाना है ना, इसीलिए चाहिए थे मुझे। अरे क्या नया माल लाना है, तेरी दुकान की तो ऐसी की तैसी, इतने दिनों से बस हमसे ही पैसे लेते आ रहा है। किसने कहा था तुझे वो कपड़ों की दुकान खोलने के लिए? अरे जिसकी पढ़ाई की है उसकी जॉब करना, नालायक कहीं का कपड़ों की दुकान खोल के बैठा है। लेकिन पापा। देख रोहन, तेरे पापा बिल्कुल सही कह रहे हैं। अरे कितना लंबा समय हो गया है, कब से तूने वो बिजनेस शुरू किया है, लेकिन अभी तक कोई अच्छा नतीजा नहीं मिला है हमें। देख, ये सब काम तो छोड़ दे और कोई अच्छी सी नौकरी देख, बता दे रही हूँ तुझे। रोहन, यूं बार बार माँ पापा को परेशान मत किया कर, समझा ना? अगर तुझे वो बिजनेस चलाना है तो तू खुद कहीं से पैसों का जुगाड़ कर, वरना चुपचाप कोई नौकरी देख ले। तेरी पढ़ाई पूरी हो चुकी है, अब तो तुझे आसानी से जॉब भी मिल सकती है, तो फिर तू ये बिजनेस क्यों कर रहा है? आप लोग मेरी बात समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे हैं? अगर अभी आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे तभी आगे जाकर मेरा बुटीक अच्छे से चल पाएगा। मैं आप लोगों को दावे के साथ कहता हूँ कि मैं अपनी मेहनत से अपने इस कपड़े के बिजनेस को आगे जरूर लेकर जाऊंगा। बस अभी के लिए मुझे आप लोगों के सहारे की जरूरत है। नहीं मिलेगा कोई भी सपोर्ट, चल दफा हो जा अब।
और खबरदार, अगर आइंदा से तूने अपने उस घटिया बिजनेस को लेकर कोई भी बात की तो मेरे कान पक चुके हैं उसके बारे में सुन सुनकर। रोहन को कोई भी समझ कर नहीं लेता, जिस कारण वो दुखी होकर घर के पास वाले गार्डन में जाकर बैठता है। तभी वहां पर उसकी भाभी यानी जीविका आ जाती है। रोहन, अरे जीविका भाभी, आप यहाँ पर? हाँ रोहन, मैं जानती हूँ तुम्हारे मन पर, तुम्हारे दिल पर इस वक्त क्या गुजर रही है, लेकिन तुम चिंता मत करो, तुम्हारी भाभी है तुम्हारे साथ। ये लो रोहन, ये कुछ पैसे हैं जो मैंने अपने साइड में बचा कर रखे थे। ये पैसे तुम अपने बिजनेस में इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन भाभी, ये पैसे तो आपके हैं, मैं आपसे पैसे कैसे ले सकता हूँ? देखो रोहन, तुम इन पैसों के बारे में इतना मत सोचो, क्योंकि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है कि तुम अपने बिजनेस में तरक्की जरूर करोगे। घर वाले इस बात को भले ही ना समझ पाए, लेकिन मैं जरूर समझ सकती हूँ। और हाँ, तुम्हें जब जब पैसों की जरूरत होगी तुम मुझसे पैसे ले सकते हो, ठीक है ना? थैंक यू सो मच भाभी, आप सच में बहुत अच्छी हो। You are most welcome Rohan. फिर एक दिन जब जीविका बाहर शॉपिंग करने गई होती है, तभी उसे घर आने में देरी हो जाती है और तभी रोहन और जीविका साथ में घर आते हैं और उन दोनों को साथ में देखकर बीना और प्रमोद को काफी हैरानी होती है। अरे तुम दोनों साथ में कैसे आ रहे हो? अरे माँ, भाभी मॉल के पास अकेली खड़ी थी, क्या आपका इंतजार कर रही थी और मैं वहीं से गुजर रहा था, इसीलिए मैंने सोचा कि इन्हें अपने साथ ही लेकर आऊं। अरे लेकिन इतना ही था तो तुम संभव को बुला लेती ना बहू, रोहन के साथ आने की क्या जरूरत थी? लेकिन पापा जी, उसमें क्या होता है? अगर मैं रोहन के साथ आ गई तो क्या हुआ? मैंने कोई गुनाह थोड़ी ना किया है। हाँ वही तो। अरे चुप रहो तुम दोनों, तुम दोनों को कोई समझ नहीं है कि दुनिया वाले कितने बुरे हैं और उनकी सोच भी। तुम दोनों के रिश्ते में जितनी दूरियां और जितनी मर्यादा रहेगी, उतना ही तुम दोनों के लिए भी अच्छा रहेगा। क्या?
ये आप क्या कह रहे हैं माँ जी? कुछ नहीं, अब ज्यादा दिमाग मत लड़ा और जितना कहा है उतना ही कर। अब अंदर चल और जल्दी से हाथ मुंह धोकर सबके लिए खाना लगा दे। बहुत डोल लिया तुम दोनों ने घर के बाहर, अब घर के काम निपटा जल्दी। घुमक्कड़ कहीं की। फिर जीविका अंदर चली जाती है। ऐसे ही संडे के दिन। अरे ये क्या है बहू, आज तो संडे है ना, तो आज तो संभव के लिए उसका पसंदीदा बटर चिकन बनना चाहिए, तो फिर ये हैदराबादी पुलाव क्यों बनाया है तुमने? वो क्या है ना पापा जी, आज रोहन भी हमारे साथ लंच कर रहा है। हर रोज तो रोहन हमारे साथ खाना खा ही नहीं पाता, इसीलिए आज मैंने उसके पसंद का यह पुलाव बनाया है। लो ना रोहन, ये दही और चटनी भी लो। अरे बंद करो ये सब नौटंकी, ये रोहन तो बस यहाँ पर मुफ्त की रोटियां ही तोड़ने बैठा है और कुछ नहीं आता इसे। घर में तो एक पैसा भी नहीं देता, बस लेकर जाना आता है इसे। संभव, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? रोहन तुम्हारा छोटा भाई है, जरा तमीज से बात करो। संभव एकदम सही कह रहा है। अरे इसकी उम्र में तो संभव पैसे कमाकर घर में देता था, लेकिन ये ये तो कुछ नहीं देता, उल्टा हमें ही आज तक इसे पोसना पड़ रहा है। लेकिन माँ जी, रोहन अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है और वो बिजनेस है, उसे सेटल होने में समय तो लगेगा ही ना। यूं ताने कसते रहने की जगह हमें तो उल्टा रोहन का साथ देना चाहिए। बस बहू, बहुत ले ली तुमने रोहन की साइड, भूलो मत, ये तुम्हारा देवर है, कोई दोस्त या यार नहीं, समझी तुम? अपने रिश्ते की हैसियत में रहो, ज्यादा उछलो मत और इसकी तरफदारी करना बंद कर दो। हम हमारा देख लेंगे, ये हमारा बेटा है और संभव का भाई है। तुम इस घर की बहू हो और रोहन की भाभी, तो भाभियों वाली बातें करो। अगली बार से मैं ये सब सहन नहीं करने वाला। पर पापा जी, मैं तो बस। जीविका भाभी, रहने दीजिए, कोई बात नहीं, मैं बाहर खाना खा लूंगा। इतना कहकर रोहन वहां से चला जाता है। वो एक अन्न का निवाला भी नहीं खाता, जिस कारण जीविका को बहुत दुख होता है। फिर एक रोज जब जीविका और संभव दोनों एक मूवी डेट पर जाने वाले होते हैं, तभी संभव उस प्लान को आखिरी मिनट पर कैंसिल कर देता है, क्योंकि उसे ऑफिस में कुछ काम आ जाता है। इससे जीविका बहुत उदास हो जाती है और तभी वहां पर रोहन आता है। टड़ा!
ये देखो भाभी, मैंने ऑनलाइन टिकट्स बुक कर दी है। अरे रोहन, लेकिन इसकी क्या जरूरत थी? भाभी, मैं जानता हूँ आप और संभव भैया मूवी देखने जाने वाले थे, लेकिन भैया ने हर बार की तरह लास्ट मिनट पर इस बार भी प्लान कैंसिल कर दिया है। हाँ रोहन, तुमने सही कहा। कोई बात नहीं भाभी, अब मैं आ गया हूं ना, अब हम दोनों साथ में मिलकर आपकी फेवरेट मूवी देखेंगे। पर रोहन, देखो भाभी, अब जैसे आप मेरे सैड मूड को ठीक करती हो तो मेरा भी फर्ज बनता है ना कि आपके सैड मूड को ठीक करे। चलिए अब टाइम वेस्ट किए बिना जल्दी से थिएटर पहुंचते हैं, कुछ ही देर में मूवी शुरू होने वाली है। ठीक है रोहन, चलो चलते हैं। रोहन और जीविका दोनों साथ में मूवी देखने जाते हैं और आते वक्त सड़क पर आइसक्रीम खाकर बाइक पर राइड करते हुए आते हैं। उन्हें इस तरह जाते हुए देखकर बीना की सहेली उसे फोन करके सारी बातें बता देती है। क्या? और नहीं तो क्या बीना, अभी अभी तेरी बहू को तेरे छोटे बेटे के संग गाड़ी पर घूमते हुए देखा मैंने, मानो दो यार घूम रहे थे, ऐसा लगा मुझे। अरे अपनी बहू को संभाल के रख और बेटे को भी समझा दे, देवर भाभी का रिश्ता है दोनों का, कहीं हंसी मजाक में ये रिश्ता किसी गलत दिशा में ना चला जाए। अपनी सहेली की ये बातें सुनकर बीना को बहुत गुस्सा आता है। जब जीविका और रोहन घर वापस आते हैं तभी बीना और प्रमोद उन दोनों को खूब डांटते हैं। अरे बेशर्म, तुम दोनों को हजार बार कहा है मैंने कि एक साथ इतना मत रहा करो। अभी अभी मेरी सहेली का फोन आया था मुझे और वो मुझे बता रही थी कि कैसे आवारा दोस्तों की तरह तुम दोनों बाइक पर घूम रहे थे। तो उसमें क्या हुआ माँ, घूम ही तो रहे थे, थोड़ी ना कोई गलत काम कर रहे थे। रोहन, अपनी माँ को उल्टा जवाब देने की जुर्रत भी मत कर। अरे तुम दोनों देवर भाभी हो, अगर अपनी भाभी से यूं चिपका रहेगा तो लोग तो ताने देंगे ही ना। इतना ही नहीं, लेकिन शादी के लिए तुझे कोई लड़की भी नहीं मिलेगी फिर। लेकिन माँ जी, दुनिया वालों के लिए हम क्यों बदले? हमें जैसा जीना है हम वैसे क्यों नहीं जी सकते? जीविका, हर बार तुम्हें माँ पापा से बहस करना जरूरी है क्या? अरे जितना उन्होंने कहा है उतना ही करो ना।
और तू रोहन, आज के बाद तू मेरी बीवी को लेकर कहीं भी नहीं जाएगा और इससे दूर ही रहेगा, वरना मैं तेरी टांग तोड़ दूंगा। मैं अब अच्छी तरह से समझ रहा हूँ सब कुछ। जीविका और रोहन के रिश्ते को सभी घर वाले गलत समझने लगते हैं। एक रात जब रोहन को तेज बुखार आता है तब उसके पास कोई भी नहीं होता, इसीलिए जीविका रात में उसके माथे पर पट्टी रखती है और उसे काढ़ा भी पिलाती है और उसकी वहीं पर बैठे बैठे आंख लग जाती है। फिर थोड़ी देर बाद में जब संभव की आंखें खुलती है तब वह जीविका को कमरे में से गायब देखता है। अरे, ये जीविका कहाँ चली गई? फिर संभव बाहर निकलकर जीविका को घर में ढूंढने लगता है। तब उसे जीविका रोहन के कमरे में सोई हुई दिखाई देती है। जीविका को रोहन के कमरे में देखकर संभव को बहुत गुस्सा आता है और वो जोर से चिल्ला पड़ता है, जीविका! संभव की आवाज सुनकर जीविका और रोहन नींद से जाग जाते हैं और तभी संभव रोहन को एक थप्पड़ लगाता है। भैया, क्या हुआ है? आपने मुझे क्यों मारा? संभव, ये तुम क्या कर रहे हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? रोहन को पहले से ही कितना तेज बुखार है और ऊपर से तुम उसे क्यों मार रहे हो? तभी वहां पर बीना और प्रमोद भी आते हैं। अरे बंद करो तुम दोनों अपना ये फालतू का नाटक। मुझे अच्छी तरह से समझ आ रहा है कि तुम दोनों के बीच में आखिर क्या खिचड़ी पक रही है। जीविका बहू, अपने देवर के साथ सोते हुए तुझे शर्म नहीं आई क्या? छी, इतनी कैसे गिर सकती है तू? अरे तुम दोनों को कितनी बार समझाया है मैंने, लेकिन तुम दोनों अपनी ये घटिया हरकतों से बिल्कुल बाज नहीं आए। पापा, मैं बुखार से तप रहा था, इसीलिए भाभी यहाँ पर आई थी। इन्होंने ही मेरे सर पर पट्टियां रखी और मुझे काढ़ा भी पिलाया और शायद पट्टियां बदलते वक्त ही उनकी आंख लग गई। भगवान की सो पापा, आप लोग जैसा सोच रहे हो ना, वैसा कुछ भी नहीं है। चुप कर तू, अब तुम दोनों इस घर में नहीं रहोगे। तुम दोनों को जितनी रंगरलियां मनानी है बाहर जाकर मनाओ, लेकिन यहाँ पर नहीं। चलो निकलो यहाँ से। संभव बिल्कुल सही कह रहा है। अरे तुम दोनों को इस घर में रहने का कोई हक नहीं है।
अरे आप लोग क्या निकालोगे हमें? हमें खुद को ही अब इस घर में बिल्कुल भी नहीं रहना है। ऐसे ससुराल में रहने का मुझे भी कोई शौक नहीं है, जहाँ पर मेरे चरित्र पर ही सवाल उठाया जाए और जहाँ पर रिश्तों की मर्यादा ना हो। अरे मैंने हमेशा से ही रोहन को अपने छोटे भाई की तरह समझा है और उसने भी हमेशा से ही एक अच्छे छोटे भाई की तरह मेरा साथ दिया है। इसीलिए हम दोनों के बीच में इतना लगाव है। लेकिन आप जैसे घटिया सोच वाले लोगों के दिमाग में ये सब बातें समझ में नहीं आ सकती। भाभी बिल्कुल सही कह रही है। अरे जब मुझे आप सबके सहारे की जरूरत थी तब मेरे साथ कोई भी नहीं था। सिर्फ भाभी ने ही मुझे सहारा दिया। उन्होंने मुझे पैसों की मदद की और बाकी हर एक प्रकार की भी मदद की, और आज उन्हीं की वजह से मेरा बचा कुचा बिजनेस डूबने से बच गया है। भाभी तो हमेशा से ही मेरे लिए एक बड़ी बहन की तरह रही है, और अगर आप लोग और दुनिया वाले हमारे इस प्यार से भरे रिश्ते को समझ नहीं सकते तो उसमें हमारी कोई गलती नहीं है। हम इस घर में अब और नहीं रहेंगे। चलिए भाभी। फिर जीविका और रोहन दोनों भी घर छोड़कर जाने लगते हैं और उन दोनों की बातें सुनकर उनके घर वालों को काफी ज्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है।
रुक जाओ जीविका बहू, रोहन बेटा रुक जा, हमें माफ कर दो बच्चों, हमने तुम दोनों को गलत समझा है। हमने तुम दोनों का रिश्ता लोगों के नजरिए से और अपनी गिरी हुई छोटी सोच से तोला है, लेकिन आज तुम दोनों ने देवर और भाभी के रिश्ते की परिभाषा ही बदल दी है।
हाँ बहू, रोहन बेटा, माफ कर दो हमें, लेकिन ये घर छोड़कर मत जाओ, क्योंकि अब हम समझ चुके हैं कि तुम दोनों गलत नहीं थे। अरे गलत तो हम लोग हैं जो हमने लोगों के बारे में सोचा, और लोगों का क्या है वो तो कहते ही रहेंगे, चाहे वो अच्छा हो या बुरा। लेकिन आज हमें तुम दोनों के रिश्ते का अच्छापन दिख चुका है और हमारी आंखें भी खुल चुकी है बेटा।
हाँ जीविका, प्लीज मुझे माफ कर दो, और छोटे तू भी मुझे माफ कर दे, और थैंक यू सो मच हमें इतनी बड़ी सीख देने के लिए कि देवर भाभी का रिश्ता भाई बहन से कम नहीं होता और वो दोनों भी एक दूसरे का सहारा बन सकते हैं, ठीक किसी दोस्त या किसी भाई बहन की तरह।
घर वालों की माफी सुनकर वो दोनों उन्हें माफ कर देते हैं और पूरा परिवार फिर से साथ मिलकर हंसी खुशी रहने लगता है।
शादी के बाद प्रीति शांति जी की बहू बनकर शांति निवास में रहने आती है। प्रीति वैसे तो बहुत सुंदर होती है, लेकिन वो जो भी खाती है उसे वो पचा ही नहीं पाती और इसी कारण उसे कभी भी पोटी लगती है। एक दिन वो पौधों को पानी दे रही होती है। चलो जल्दी से इन पौधों को पानी डाल देती हूँ और इसके बाद मुझे कपड़े भी तो धोने हैं। अभी तक तो पेट शांत है मेरा, लेकिन कभी भी गड़बड़ हो सकती है। प्रीति ऐसा बोल ही रही होती है कि उतने में ही उसके पेट में गुड़गुड़ होने लगती है। अरे नहीं, ये क्या, जिसका डर था वही हो रहा है। अब मैं क्या करूंगी? जल्दी से भागना होगा मुझे बाथरूम में। प्रीति बाथरूम में भागने ही वाली होती है कि तभी उतने में वो अपनी साड़ी में ही पोटी कर देती है। ओह नो, फैल गया रायता। मैं तो परेशान हो गई हूँ इस प्रॉब्लम से। कभी भी और कहीं भी हो जाती है। कितने डॉक्टर्स को दिखाया, लेकिन उसके बावजूद भी ये प्रॉब्लम मेरा पीछा ही नहीं छोड़ता। अरे बहू, क्या हुआ? अकेले में क्या गुटर गु कर रही है? कुछ भी तो नहीं माँ जी, बस पौधों को ही पानी डाल रही थी। यू, छी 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 छी, लगता है किसी पालतू कुत्ते ने पास में ही गुड़ गोबर किया है। गंदी बदबू यहाँ तक आ रही है। अगर मैं माँ जी के पास गई तो माँ जी समझ जाएगी कि वो गुड़ गोबर मैंने ही किया है। नहीं प्रीति, तू तो अपने सास से दूर ही रह। फिर एक दिन प्रीति अपनी सहेली के घर किटी पार्टी के लिए जाती है। तभी बीच पार्टी में ही उसके पेट में फिर से गुड़गुड़ होने लगती है। नो नो नो, अभी नहीं, अभी नहीं। प्रीति का डाइजेस्टिव सिस्टम बाकियों की तरह नहीं होता, वो कंट्रोल ही नहीं कर पाती और वो वही बैठे बैठे अपनी ड्रेस में पॉटी कर देती है और वहां पर पॉटी की गंदी बदबू फैल जाती है। छी यार, ये पॉटी जैसी गंदी बदबू कहाँ से आ रही है? सच में यार, छी, मुझे तो उल्टी ही आ रही है। किसी ने ड्रेस में तो कांड नहीं कर दिया ना? यार गाइस, सच में बहुत गंदी बदबू आ रही है। मैं तो यहाँ पर एक मिनट भी नहीं रुक सकती, मेरा तो दम ही घुट रहा है। मैं अभी निकलती हूँ, वैसे भी लेट हो चुका है, कपिल भी आता होगा। इतना कहकर प्रीति जैसे तैसे वहां से निकल जाती है और घर जाते समय उसे एक मेडिकल में हगीज के पैकेट्स दिखाई देते हैं।
डॉक्टर और बाकी के सारे इलाज करके देख लिए, लेकिन मेरी मुसीबत का हल मुझे मिला ही नहीं। शायद ये हगीज ही मेरी मुसीबत का हल हो सकता है। अब यही मेरी आखिरी उम्मीद है। फिर प्रीति अपने मुंह पर मास्क लगाती है और हगीज खरीदने जाती है, लेकिन तभी वहां हवा का झोंका आता है और उसका मास्क उड़ जाता है और उसे हगीज खरीदते हुए उनके गली में रहने वाली उषा काकी देख लेती है। अरे ये तो कमला की बहू प्रीति है, अभी अभी तो शादी हुई है इसकी, और ये हगीज लेने काहे आई थी यहाँ पर? कहीं ऐसा तो नहीं कि शादी के पहले ही कमला दादी बन गई हो। कुछ तो गड़बड़ है, जांच पड़ताल तो करनी ही पड़ेगी। फिर अगले दिन उषा कमला के पास आती। अरे कमला, तेरी बहू को मैंने कल मेडिकल में हगीज खरीदते हुए देखा था, क्या बात है? कहीं तेरी बहू ने शादी के पहले तो तुझे खुशखबर नहीं दी ना? ये तू कैसी बातें कर रही है उषा, मेरी बहू के बारे में ऐसे बात करते हुए तुझे शर्म नहीं आती क्या? अरे लेकिन चुप रहे तू, वरना एक दूंगी खींचकर। चल निकल मेरे घर से, बेवकूफ कहीं की। कमला उषा को तो वहां से भगा देती है। फिर वो प्रीति के पास आती है। प्रीति बहू, वो उषा मुझे बता रही थी कि तू कल मेडिकल में हगीज खरीदने गई थी, क्या यह सच है बहू? हे भगवान, जिसका डर था वही हुआ। उस चुड़ैल बुढ़िया की तो ऐसी की तैसी। अब मैं क्या जवाब दूं माँ जी को? सोच प्रीति सोच। बहू, मैं तुझसे कुछ पूछ रही हूँ, जवाब तो दे। मौन व्रत क्यों धारण किया है तूने? नहीं तो माँ जी, वो दरअसल मेरे दोस्त है ना शीना, उसे लड़का हुआ है, इसीलिए मैं उसे कल मिलने गई थी। अब खाली हाथ कैसे जाती, इसीलिए उसके बेटे के लिए मैं हगीज खरीद रही थी और साथ ही कुछ कपड़े भी लेकर गई थी। अच्छा तो ये बात है, वही मैं सोचूं कि तू क्यों पहनेगी हगीज। <laughs> और नहीं तो क्या माँ जी, मैं कोई छोटी बच्ची थोड़ी हूँ जो इस उम्र में हगीज पहनूंगी। अब आपको क्या बताऊं माँ जी, हालात तो कुछ वैसे ही है। मैंने कभी नहीं सोचा था कि बचपन के बाद इस उम्र में मुझे फिर से हगीज पहनना पड़ेगा। प्रीति अब रोजाना हगीज पहनने लगती, जिसके कारण उसकी आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब हर रोज प्रीति डायपर को कचरा वाला आने से पहले घर से दूर एक कूड़ेदान में फेंक कर आती। एक सुबह उसकी सास उसे पकड़ लेती है। बहू, तू सुबह के पाँच बजे कहाँ जा रही है? अभी तो ठीक से उजाला भी नहीं हुआ। देख बाहर कितना अंधेरा है। अरे आप चिंता मत कीजिए माँ जी, मैं वॉक करने जा रही हूँ। वो क्या है ना, मुझे अपनी फिजिकल फिटनेस पर पूरा ध्यान देना है, इसीलिए मैं अब रोज सुबह पाँच बजे उठकर वॉक करके योगा करूंगी। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है बहू, लेकिन ये काली थैली में क्या है? ये तो कचरा है माँ जी। वो कल रात को मैंने और कपिल ने पिज्जा मंगवाया था, तो उसी का कचरा है। अरे लेकिन तू इसे क्यों फेंक रही है? इसे हमारे घर के कचरे में फेंक देती ना। वैसे भी आठ बजे तक कचरा वाला आता ही है। अब जाने दीजिए ना माँ जी, चलिए मैं चलती हूँ। अरे लेकिन बहू। ओके बाय माँ जी। प्रीति वहां से फटाफट निकल जाती। एक दिन प्रीति घर में नहीं होती और तभी कमला को नेल पेंट चाहिए होती है। अरे प्रीति बहू तो बाहर गई है, अब उससे नेल पेंट कैसे मांगू? हमारी किट्टी पार्टी तो अभी थोड़ी देर में शुरू भी हो जाएगी और बहू को आने में देर लगेगी। एक काम करती हूँ, खुद ही उसकी अलमारी में से नेल पेंट निकालती हूँ। फिर कमला प्रीति की अलमारी में नेल पेंट ढूंढने लगती है। वो उसकी पूरी अलमारी छान मारती है, तब जाकर उसे एक बॉक्स में नेल पेंट मिलती है। लेकिन तभी वो देखती है कि प्रीति ने उस बॉक्स के पीछे हगीज का एक बड़ा पैकेट छुपा कर रखा है। अरे ये क्या, ये हगीज का पैकेट यहाँ पर क्यों छुपा के रखा है प्रीति बहू ने? आखिर क्या माजरा है? बहू और हगीज का क्या संबंध हो सकता है? और बहू ने इसे ऐसे छुपा कर क्यों रखा है? कमला को अब प्रीति पर शक हो जाता है, इसीलिए वो उस पर चौबीसों घंटे नजर रखने लगती है। मुझे कैसे भी करके पता लगाना होगा कि आखिर क्या गड़बड़ घोटाला है। फिर अगली सुबह जब प्रीति नहाने जाती है तब कमला देखती है कि वो अपने कपड़ों के साथ साथ हगीज भी लेकर जा रही है और बाहर निकलने पर उसके हाथ में डायपर होता ही नहीं और ये देखकर कमला चौंक जाती है। इसका मतलब मेरी बहू हगीज पहनती है? फिर कमला प्रीति के पास आती है। बहू, मैं जानती हूँ कि तू हगीज पहनती है, अब झूठ बोलने का कोई फायदा नहीं है, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। माँ जी, अब जब आपके सामने सारा सच आ ही गया है तो मेरे छुपाने से कोई फायदा नहीं। हाँ, पहनती हूँ मैं डायपर, मुझे डाइजेशन की प्रॉब्लम है जिसके कारण मुझे कहीं भी कभी भी पॉटी आती है और मैं बाकियों की तरह उसे कंट्रोल भी नहीं कर सकती। लेकिन बहू, इस प्रॉब्लम के लिए तुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए था ना। ये हगीज पहनने से क्या होगा?
मैंने कई सारे डॉक्टर्स को दिखाया, घरेलू उपचार भी किए, लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ा। मुझे माफ कर दीजिए माँ जी, ये बहुत गलत हरकत है, लेकिन मैं भी क्या करूं, मैं मजबूर थी। जिस उम्र में मुझे अपने बच्चे को हगिस पहनाना चाहिए, उस उम्र में मैं खुद हगिस पहन रही हूँ।
नहीं बहू, माफी मत मांग। मुझे तेरी इस दुविधा के बारे में जरा भी खबर नहीं थी, लेकिन अब तू चिंता मत कर। हमारे गांव में एक वैद्य जी है, मैं तुझे उनके पास ले जाती हूँ, जिसके बाद तेरा ये प्रॉब्लम हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा।
कमला एक माँ की तरह अपनी बहू की पीड़ा समझ लेती है और वो उसे गांव में एक वैद्य के पास ले जाती है, जिनके उपचार से प्रीति पूरी तरह चुस्त दुरुस्त और तंदुरुस्त हो जाती है, जिसके बाद उसे फिर कभी हगिस पहनने की नौबत नहीं आती और वो भी बाकियों की तरह सुखी जीवन जीने लगती है।